Hello friends, welcome back. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं JKPSC वालों के लिए काफ़ी शानदार इंपॉर्टेंट दो अपडेट रहने वाले हैं। वैकेंसीज की लास्ट डेट को लेके जहां पे एक्सटेंशन की मैं बात करूं, जिसमें केएस के रिगार्डिंग भी काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट रहने वाला है। और उसके बाद जहां पे बात करें जो न्यू वैकेंसी JKPSC ने निकाली हुई है, JKPSC काफ़ी शानदार तरीके से जहां पे वैकेंसीज़ को अपडेट कर रहे हैं और कॉन्टीन्यूसली मैनर पे वैकेंसीज़ को जहां पे जो क्या कर रहे हैं, नोटिफाई कर रहे हैं, ठीक है। और केएस का अपडेट जो न्यू वैकेंसी आउट हुई है, कितनी एज है, क्या क्राइटेरिया है और किस किस में वैकेंसी रहने वाली है, कौन कौन अप्लाई कर सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं सारे के सारे इंपॉर्टेंट अपडेट। सबसे पहले बात करते हैं जो डेट एक्सटेंड हुई है, केएस का क्या अपडेट है और न्यू वैकेंसी आपसे डिस्कस करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। चैनल से फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Let's start this part. तो जहाँ पे आ जाएगा आप जो filling up of post of assistant professor in different discipline में जम्मू एंड कश्मीर कॉलेजेस में उन्हें नोटिफाई किया जा रहा है, जिनकी जो नोटिफिकेशन डेट थी जो थी पंद्रह पाँच दो हज़ार तेईस की, उसको जहाँ पे एक्सटेंड करके तीस छः दो हज़ार तेईस कर दिया, यानी कि आप उसको तीस जून तक अब जो असिस्टेंट प्रोफेसर के फॉर्म को Jammu and Kashmir degree college में फिल कर सकते हो तीस तक अपना फॉर्म। और जो कट ऑफ डेट है आपकी एलिजिबिलिटी को लेके वो आपकी सेम रहने वाली है जो 16 जून रखी गई थी, और बाकी आपका जो रहेगा, बाकी आपका जो 30 जून तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। और बात करें केएएस की, JKPSC केएएस की, जिसकी लास्ट डेट एक्सटेंड होके 19 थी, अब वो 19 ही है। और उसमें जो एज लिमिट भी 35 ओपन मैरिट की थी और आरबीए की थोड़ी एक्सटेंड करी थी दो साल सैंतीस साल तक, और आप उसमें भी अप्लाई अभी कर सकते हो 19 तक। अब बात करें जो न्यू वैकेंसी है वो किसकी वैकेंसी निकाली गई है और कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, चलिए स्टार्ट करते हैं और उसको चेक करते हैं कौन सी वैकेंसी जहाँ पे निकाली गई है। तो जे आ जाएगा फ्रेंड्स आपका जो JKPSC की न्यू नोटिफिकेशन है, filling up a post of assistant professor किसके लिए, फॉर स्टेट कैंसर इंस्टीट्यूट के लिए सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल जम्मू में। तो सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल में जो आपकी असिस्टेंट प्रोफेसर की पोस्ट रहने वाली है, इसमें आप अप्लाई कर सकते हो 19 जून से लेके 9 जुलाई तक ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। और जो आपकी एज रखी गई है, एज रेकनिंग 1 जनवरी 2023 रख, रखी गई है, इसको एडिट फॉर्म को आप 12 जुलाई तक कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट बात करें इसमें क्वालिफिकेशन क्या है, और सबसे पहले बात कर दें एज लिमिट की। एज लिमिट ओपन मैरिट की 40 साल, उन्नीस सौ तिरासी एक जनवरी से लेके 1 जनवरी 2005 तक। पीएचसी की बात करें 1981 से 2005 तक, इन सर्विस की 45 साल तक आप अप्लाई कर सकते हो। Domicile of duty Jammu Kashmir का होना चाहिए।
जनरल कैटेगरी की हज़ार रुपया, पीएचसी की कोई भी फीस इसमें नहीं लगेगी। डॉक्यूमेंट आपको क्या क्या अपलोड करने हैं और इसमें जो आपका सिलेक्शन कैसे होगा। अब चलिए बात करते हैं सबसे पहले इसमें जो आपका रहेगा किसकी वैकेंसी है, जहाँ पे कितनी वैकेंसी है। वैकेंसी रहने वाली है आपकी रेडिएशन ऑन्कोलॉजी की, असिस्टेंट प्रोफेसर लेवल 11 की एक वैकेंसी है ओपन मेरिट की। ये आपकी JKPSC की वैकेंसी है। क्वालिफिकेशन आपके पास एमडी डीएनबी होना चाहिए रेडिएशन ऑन्कोलॉजी में, मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया में, और एक्सपीरियंस आपका डायरेक्ट रिक्रूटमेंट रहने वाली है, जिसमें दो साल का टीचिंग रिसर्च एक्सपीरियंस होना चाहिए, as a registrar, tutor, demonstrator, ये सब आपका होना चाहिए मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया में। अगर इसके रिगार्डिंग कोई डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। आज के इस वीडियो में बस इतना ही।